सभी किसान भाइयों को नमस्कार। तो स्वागत है आप सभी का आज की इस नई वीडियो में। तो मैं लेकर आया हूँ indofarm3040di tractor series. तो किसान भाइयों, सन 2024 का लेटेस्ट न्यू मॉडल। तो बात करेंगे इसके फीचर्स के बारे में, क्या-क्या फीचर्स रखे गए हैं, क्या-क्या बदलाव किए हैं कंपनी ने। तो किसान भाइयों बने रहना लास्ट तक वीडियो में। तो सबसे पहले किसान भाइयों इसकी डिज़ाइन की बात की जाए तो काफ़ी स्टाइलिश ट्रैक्टर देखने के लिए मिल जाता है और indofarm की ब्रांडिंग के साथ में काफ़ी स्टाइलिश ट्रैक्टर देखने के लिए मिल जाएगा। किसान भाइयों बात करेंगे इसके फीचर्स के बारे में। तो सामने की तरफ आप देख सकते हो, बात करें फ्रंट से तो सामने की तरफ तेज़ रोशनी वाली हेडलाइट देखने के लिए मिल जाएंगी और indofarm की ब्रांडिंग देखने के लिए मिल जाएगी किसान भाइयों। और सिल्वर कलर की ग्रिल में लिखा हुआ indofarm देखने के लिए मिल जाएगा नीचे की तरफ, और ब्लैक कलर की ग्रिल में काफ़ी शानदार ट्रैक्टर देखने के लिए मिल जाएगा। अपने ट्रैक्टर के बोनट को आगे से यहाँ से ओपन कर सकते हैं और आगे की तरफ ही इसमें बैटरी रखी हुई मिल जाती है। कंपनी फिट रेड बम्पर मिल जाएगा देखने के लिए किसान भाइयों। नॉन एडजस्टेबल फ्रंट एक्सल देखने के लिए मिल जाता है, जो काफ़ी अच्छा विकल्प ट्रैक्टर में दे रखे हैं किसान भाइयों। अगर यहाँ पे फ्रंट टायर साइज की बात की जाए तो सबसे पहले बात कर लेते हैं हम साइड से, तो indofarm की ब्रांडिंग देखने के लिए मिल जाएगी और नीचे की तरफ डुअल क्लच में ये ट्रैक्टर आता है किसान भाइयों। ब्रांडिंग भी नीचे की तरफ ही देखने के लिए मिल जाती है। और यहाँ पे आपके लिए बोनट में भी नीचे लॉक दे रखा है, जो हमारे किसान भाई जैसे अदर ट्रैक्टरों की जैसे बॉडी थरथराती है, हलती है, तो वो काफ़ी मजबूती के साथ में ट्रैक्टर दिया है। फ्रंट टायर साइज की बात करें तो एमआरएफ कंपनी का 616 का फ्रंट टायर देखने के लिए मिल जाएगा, जो काफ़ी अच्छा विकल्प दे रखा है पावर स्टीयरिंग में। अ, यहाँ पे पावर स्टीयरिंग की बात करें तो सिंगल एक्टिंग पावर स्टीयरिंग देखने के लिए मिल जाएगा किसान भाइयों, जो 45 HP के ट्रैक्टर में काफ़ी अच्छे विकल्प दे रखे हैं। और यहाँ पे करें अगर डिज़ाइन की तो यहाँ पे 3040 Di की ब्रांडिंग देखने के लिए मिल जाती है। यहाँ पे बात करें इंजन की तो 3 सिलेंडर 45 HP का इसमें पावरफुल इंजन देखने के लिए मिल जाएगा। अगर इंजन सीसी की बात करें तो 2856 सीसी का इसमें इंजन मिल जाएगा, जो मैक्सिमम पावर जनरेट करता है वो 2100 रेडेड आरपीएम पे करता है। माइको बॉस की इनलाइन पंप के साथ में आता है। इंजन की बात करें तो वाटर कूल्ड इसमें इंजन देखने के लिए मिल जाएगा किसान भाइयों, जो काफ़ी अच्छे ऑप्शन कंपनी ने हमारे किसान भाई को दिए हैं। indofarm काफ़ी अच्छी ट्रैक्टर सीरीज है किसान भाइयों। अगर यहाँ पे नीचे की तरफ डीजल फिल्टर देखने के लिए मिल जाएंगे, जो काफ़ी अच्छी विकल्प दे रखे हैं। और यहाँ पे अपने इंजन में इस थ्री इस बल्ब के थ्रू से अपने इंजन में ऑयल चेक भी क-, हमारे किसान भाई कर सकते हैं। वाटर सेपरेटर भी देखने के लिए मिल जाएगा किसान भाइयों। काफ़ी अच्छी ऑप्शन कंपनी ने यहाँ पे दे रखे हैं। अगर फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात की जाए तो 50 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल जाएगी, जो 45 HP के ट्रैक्टर में काफ़ी अच्छा विकल्प दिया है। किसान भाइयों, यहाँ पे करें इस साइड से बात तो चौको टाइप का इंडिकेटर मिल जाएगा ट्रैक्टर में और रिवर्स पीटीओ की भी इसमें ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा ट्रैक्टर में। अगर बात करें गियर बॉक्स की किसान भाइयों तो कुछ इस तरीके का व्यू देखने के लिए मिल जाएगा। अगर यहाँ पे बात की जाए क्लच की तो सिंगल और डुअल क्लच का दोनों का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा, जो काफ़ी अच्छे ऑप्शन दे रखे हैं कंपनी ने। अगर बात करें ऊपर से तो किसान भाइयों कुछ इस तरीके का व्यू देखने के लिए मिल जाएगा और काफ़ी कंफर्टेबल सीट के साथ में ट्रैक्टर आता है। अगर बात करें ट्रैक्टर पे बैठ के किसान भाइयों तो कुछ इस तरीके का व्यू देखने के लिए मिल जाएगा। काफ़ी पावर स्टीयरिंग, काफ़ी छोटी स्टीयरिंग का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। इंडो फार्म की ब्रांडिंग देखने के लिए मिल जाएगी और सामने की तरफ आसानी से आप मोड़ भी सकते हैं। कंपनी ने अपनी काफ़ी अच्छी ऑप्शन कम ट्रैक्टर में दे रखे हैं, जो अपने हमारे किसान भाई काफ़ी कंफर्टेबल तरीके से चला सकते हैं। डिजिटल डैशबोर्ड देखने के लिए मिल जाएगा, जो तरह तरह की जानकारी हमारे किसान भाई को मिल जाती हैं। फिर जैसे आरपीएम, हमारा ट्रैक्टर कितना टेम्परेचर पकड़ रहा है और फ्यूल कैम्प, फ्यूल टैंक की भी इसमें ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। और यहाँ पे साइड इंडिकेटर और हॉर्न का और हेडलाइट का भी ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। सामने की तरफ हैंड रेस का भी लीवर देखने के लिए मिल जाएगा। नीचे की तरफ 12 वोल्ट की चार्जिंग के साथ में आता है, जो हमारे किसान भाई खेती करने के समय पर भी अपना फ़ोन चार्ज आराम से कर सकते हैं। यहाँ पे पार्किंग का भी ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा और चाबी स्टार्टिंग भी पॉइंट देखने के लिए मिल जाएगा। नीचे की तरफ रेड कलर का आपको दिख रहा होगा, अपने इंजन को इसकी मदद से स्टॉप कर सकते हैं। प्लेटफॉर्म काफ़ी चौड़ा प्लेटफॉर्म दिया है कंपनी ने और सिंगल डबल क्लच का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। Oil Immersed डिस्क ब्रेक देखने के लिए मिल जाते हैं, जो ट्रैक्टर में काफ़ी अच्छे फीचर्स दिए हैं। नीचे की तरफ पैर वाला रेस देखने के लिए मिल जाएगा हमारे किसान भाई को। बात करें यहाँ पे गियर की किसान भाइयों तो आठ फॉरवर्ड और दो रिवर्स के साथ में ट्रैक्टर आता है। इधर लोहाई गियर लीवर देखने के लिए मिल जाएगा। अगर बात करें किसान भाइयों साइड से तो पीसीडीसी लीवर, एम्प्लीमेंट कंट्रोलर दोनों लीवर देखने के लिए मिल जाएंगे, जो हमारे किसान भाई अपने एम्प्लीमेंट को अच्छी तरीके से चला सकते हैं। यहाँ पे मडगार्ड के ऊपर भी हमारे किसान हम कंप, Indo farm कंपनी ने काफ़ी गद्दे वाली सीट लगा के दी है, जो हमारे किसान भाई बैठते समय पे भी कोई भी थकावट नहीं होती। यहाँ पे पीटीओ का गियर लीवर देखने के लिए मिल जाएगा, सामने की तरफ टूल बॉक्स देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे हमारे किसान भाई कुछ और भी जानकारी ले सकते हैं। कंपनी ने अपनी प्लेटें लगा के दी हैं।
बात करें किसान भाइयों नीचे से थोड़ी सी चल के तो इस तरीके का व्यू देखने के लिए मिल जाएगा। पीछे की साइड से मडगाड़ों के बीच में काफ़ी हैवी सपोर्ट लगा के दी है। किसान भाइयों सामने की तरफ ही यहाँ पे चौको टाइप का इंडिकेटर देखने के लिए मिल जाएगा, जो काफ़ी स्टाइलिश देखने में लगता है। indo farm की ब्रांडिंग के साथ में देखने के लिए मिल जाता है। सामने की तरफ रिफ्लेक्टर देखने के लिए मिल जाएगा और काफ़ी हैवी सपोर्ट लगा के दिए और पानी बोतल रखने के लिए भी ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। आ, बात करें इसकी, यहाँ पे अपने हमारे किसान भाई जैसे ट्राली वगैरह में लाइट लेना चाह सकते हैं तो यहाँ से ले जा सकते हैं। वन ऑक्सिलरी वॉल्व के साथ में ट्रैक्टर आता है, थ्री पॉइंटिंग सेंसिंग के साथ में आता है किसान भाइयों, जो अपनी ज़मीन के हिसाब से हमारे किसान भाई चला सकते हैं। पीटीओ पावर की बात की जाए तो अड़तीस पॉइंट पच्चीस किलोवाट की पीटीओ पावर देखने के लिए मिल जाती है। एडजस्टेबल हुक देखने के लिए मिल जाएगा, जो हमारे किसान भाई अपनी ज़रूरत के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। अगर इसमें लिफ्टिंग कैपेसिटी की बात की जाए तो चौदह सौ के जी की लिफ्टिंग कैपेसिटी देखने के लिए मिल जाती है और काफ़ी हैवी ड्यूटी ये देखने के लिए मिल जाएंगी, जो इसमें कंपनी ने कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया है। यहाँ पे हैवी लिफ्ट का ब्रांडिंग देखने के लिए मिल जाएगा किसान भाइयों, जो हमारी लिफ्ट कैपेसिटी दी है, जो ट्रैक्टर के हिसाब से काफ़ी अच्छी दी है, जो भारी से भारी इम्प्लीमेंट को भी उठाने में सक्षम रहती है। हेलोजन टाइप की गोल बैकलाइट देखने के लिए मिल जाएगी, जो रात के समय पे काफ़ी अच्छा काम करती है। यहाँ पे एम आर एफ कंपनी का बैक टायर साइज की बात करें तो एम आर एफ कंपनी का यहाँ पे तेरह छः अट्ठाईस का बैक टायर देखने के लिए मिल जाता है, जो हमारी कंपनी ने काफ़ी अच्छे विकल्प दिए हैं ट्रैक्टर में। यहाँ पे बात करें कुछ इस साइड से तो कुछ इस तरीके का व्यू देखने के लिए मिल जाएगा। सामने की तरफ चौकोर टाइप का इंडिकेटर देखने के लिए मिल जाएगा, जो काफ़ी स्टाइलिश देखने में लगता है। और यहाँ पे Oil Immersed ब्रेक की ब्रांडिंग देखने के लिए मिल जाती है, जो काफ़ी अच्छी दिए हैं फीचर्स ट्रैक्टर में। यहाँ पे सामने की तरफ साइलेंसर पे जाली लगा के दी है, काफ़ी स्टाइलिश साइलेंसर देखने के लिए मिल जाएगा, काफ़ी मजबूत। यहाँ पे देख सकते हो गोल टाइप का साइलेंसर देखने के लिए मिल जाता है, जो काफ़ी अच्छा साउंड ट्रैक्टर का बनाने में मदद करता है। यहाँ पे तीस चालीस डी आई के ब्रांडिंग के साथ में ट्रैक्टर देखने के लिए मिल जाएगा। indo farm की साइड में ब्रांडिंग देखने के लिए मिल जाएगी वाइट कलर में, जो काफ़ी अच्छी देखने में लग रही है। सामने की तरफ सेल्फ स्टार्टिंग मोटर देखने के लिए मिल जाएगी, जो काफ़ी अच्छी सपोर्ट लगा के दी है। आ, सामने की तरफ हाइड्रोलिक फ़िल्टर भी देखने के लिए मिल जाएगा, जो काफ़ी बड़ा हाइड्रोलिक फ़िल्टर दे रखा है ट्रैक्टर में। यहाँ पे इंजन ऑयल फ़िल्टर देखने के लिए मिल जाएगा किसान भाइयों, जो काफ़ी अच्छे दे रखे हैं। पावर स्टीयरिंग और हाइड्रोलिक का भी इसमें दोनों पंप देखने के लिए मिल जाएंगे, जो काफ़ी अच्छे आगे पीछे विकल्प दे रखे हैं। और यहाँ पे अल्टरनेटर हमारी बैटरी को चार्ज करने में मदद करता है, जो काफ़ी अच्छी जगह पे प्रोवाइड ट्रैक्टर में किया है। किसान भाइयों यहाँ पे करें ऑन रोड प्राइस की बात ट्रैक्टर की, तो छः लाख पचास हज़ार से छः लाख अस्सी हज़ार के बीच में मिल जाएगा, जो थोड़ा बहुत स्टेट बाय स्टेट के हिसाब से ऊपर नीचे हो सकता है। तो किसान भाइयों, आज के लिए था इंडो फार्म ट्रैक्टर के बारे में इतना ही। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। किसान भाइयों, ऐसी जानकारी की ही वीडियो मिलती रहेंगी। अगर और भी जानकारी लेना चाहते हैं तो हमें एक बार कमेंट करके ज़रूर बताएं।